गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमने पिछली कहानी को पढ़कर हमने जाना कि हमें मुसीबत में घबराना नहीं चाहिए। आओ अब हम लोग एक नया कहानी आज हम लोग पढ़ेंगे। नीचे बॉक्स में कुछ सहायक शब्द दिए गए हैं। जो बॉक्स है यहाँ पर से ये जो शब्द दिए गए हैं, जिनकी सहायता से आप कहानी पूरी कीजिए। इन शब्दों की सहायता से हमें कहानी को पूरा करना है। बच्चों, ये जो खाली स्थान है, इन खाली स्थानों में यहाँ से शब्द लेकर इस कहानी को पूरा करना है। तो आओ हम लोग इस कहानी को शुरू करते हैं। गोपाल नाम का एक था, ये खाली स्थान है, यहाँ पर हमने लड़का यहाँ से शब्द लिया सहायक शब्द। तो इस तरह से ये वाक्य पूरा हुआ। गोपाल नाम का एक लड़का था, वह पहाड़ी पर एक छोटे से गांव में रहता था। ये गांव मैंने यहाँ से लिया। गोपाल रोज सुबह अपनी गायों को लेकर पहाड़ी पर निकल जाता। वह काफ़ी शरारती था, मतलब वह बहुत बदमाश था। जो देखो ये शरारती शब्द यहाँ से मैंने लिया है। वह हमेशा वह सॉरी हमेशा कुछ न कुछ झूठ बोलकर गांव वालों को तंग करता रहता था। एक दिन वह पहाड़ी पर अपनी गायों को चराने के लिए ले गया और जोर जोर से चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ, शेर आ गया, शेर मेरी गायों को खा जाएगा। उसकी आवाज़ सुनकर गांव वाले दौड़ चले आए। किसकी आवाज़ सुनकर? गोपाल की आवाज़ सुनकर। गोपाल रोज अपनी गायों को पहाड़ी पर चराने के लिए ले जाता था और वह बहुत ही बदमाश था, शरारती मतलब बहुत बदमाश था। वह हमेशा कुछ न कुछ झूठ बोलकर गांव वालों को तंग किया करता था। एक दिन पहाड़ी पर अपनी गायों को चराने के लिए गया और वहाँ जोर जोर से चिल्लाने लगा। क्या चिल्लाने लगा? शेर आ गया और शेर मेरी गायों को खा जाएगा। गांव वालों ने जब उसकी आवाज़ सुनी तो उसकी आवाज़ सुनकर गांव वाले दौड़ चले आए। कहाँ चले आए? पहाड़ी पर, जहाँ वह गायों को चरा रहा था। उन्हें देखकर, मतलब गांव वालों को देखकर गोपाल जोर जोर से हंसने लगा। यह देखकर गांव वालों को बहुत गुस्सा आया। क्यों गुस्सा आया? क्योंकि गांव वाले उसे बचाने के लिए आए आए थे। किससे? उसकी गायों को शेर से बचाने के लिए आए थे। परंतु वह गांव वालों को देखकर जोर जोर से हंसने लगा और यह देखकर गांव वालों को बहुत गुस्सा आया। अगले दिन फिर उसने ऐसा ही किया और गांव वाले फिर नाराज होकर चले गए। लेकिन एक दिन सचमुच ही एक शेर पहाड़ी पर आ गया।
वो हमेशा झूठ बोलता था, गाँव वाले आते थे और फिर वे नाराज़ होकर चले जाते थे। लेकिन बच्चों, एक दिन सचमुच ही एक शेर पहाड़ी पर आ गया और वह गोपाल की गाय को खाने लगा। गोपाल बहुत चीखा चिल्लाया, पर कोई भी उसकी मदद के लिए नहीं आया। क्यों कोई मदद के लिए नहीं आया बच्चों? क्योंकि वो हमेशा ही झूठ बोलता था। उसकी मदद के लिए गाँव वाले आते थे और वो हंस देता था। इससे गाँव वालों को इस बार लगा कि इस बार भी वह, गाँव वालों को लगा कि वह रोज़ की तरह आज भी झूठ ही बोल रहा है। यही कारण था कि उसकी मदद के लिए कोई नहीं आया। इस तरह शेर उसकी गायों को खा गया। कोई मदद के लिए नहीं आया गाँव वाले तो शेर आसानी से गोपाल की गायों को खा गया और वह देखता ही रह गया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। क्या शिक्षा मिली बच्चों? हमें कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। यदि गोपाल सच बोलता तो गाँव वाले उसकी मदद करने के लिए ज़रूर आते और वो हमेशा झूठ बोला करता था, इसलिए जिस दिन सचमुच शेर आ गया उस दिन गाँव वालों को लगा कि ये आज भी झूठ बोल रहा है और कोई भी उसकी मदद के लिए आगे नहीं आया। और इसका परिणाम क्या हुआ बच्चों कि शेर उसकी गायों को खा गया और वह चुपचाप देखता ही रह गया। इसलिए बच्चों, हमें कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। बच्चों, जिस प्रकार मैंने इन खाली स्थानों पर ये शब्दों को जो भरा है, इन शब्दों की सहायता से इस कहानी को पूरा करना।